क्या हुआ सूरज सर पे आगया है आपके शहजादे अभी तक भी उठे नहीं है उठ जाएगा अभी तो 11 भी नहीं बजे हैं आप जाईए अपने काम पे 11 बजे उठने की सला किसी डॉक्टर ने दिये अधिये कल रात को काफी देश से लोटा है मेरा बेटा हां हां बड़ी कमाईयां कर गया है ना काम का नकाज का दुश्मनानाज का दिल तो करता सुबह सुबह नाश्ते की जगह जूते परोस्दू में इसको अधि अधि गर को आप लोगोंने मच्छी मार्केट बना कर रखा है अलीफ हो गट दिमाग खराब कर रहे हैं अरे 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 आप इतनी जल्दी उठी गए क्या चेरे पर धूप लग रही थी से तू भी बेटी बेटी क्या कर रही है जा के अंदर बिस्तर लगा दे आप तो सोने लगें लेकिन मुझे तो काम पर जाना है ना सोने से पहले एक बात सुल दीजिए क्या है बताइए कुछ नहीं वह रियल एस्टेट वाले शर्मा जी के पास एक अकाउंटन की नौकरी आपको पता है शर्मा जी दसवी पास है और मैं ग्रेजवेट हूं और आ मुझे भी ब्रश भी करना पड़ेगा नहीं यह सब तो बखवास है शेरों के मुझे कभी धोयें किसी ने तो सोजा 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 बेटा कोई फिकर मत कर आराम से सोजा फूटे करम आपके बेटी की शादी में मेरा खाना खाकर आपके पिताजी ने क्या का पता है बेटा करता हूं बेचारे अगले दिन ही चल बसे वो काजू चार किलो लगेंगे बादाम दो किलो लग जाएंगे अब घबराई मत सुना है भूत लेत रात में घुमते हैं लेकिन मेरे घर में तो ये दिन दहाडे घुमते हैं मैं उसे ठिकाने लगा तो आप जाए हमी जेरी सुबहा है एंग डॉंट डिसाग मी इंगलिश्वा मटर बटर करता है अरे अरे यह क्या आप मेरी बिटी को मार क्यों रहे हैं जो मार ना हूं सुबहा के ग्यारा बजी इसके आंख खुलती है और फिना मूध होई चर्री खुश जाता है तो क्या हुआ इतनी सी पाद के लिए आप उसे हाथ से पेड़ेंगें इसे जाड़ो से मारिए है है अ यह जो देख भावता है जोड़िये मत उसे करवाजा खूल बत्तमीश किए कर देख गैस पर रूद रखायो बलकर निकल जाएगा तो निकल देख अलो फिल्स्टेशन है है मैंने उन्हें कमरे में बंद कर दिया है आप आईये और उन्हें ले जाईए नालायक हमने क्या जुन किया है किया ना मुझे पैदा क्या ठीक से भूग के भी नहीं आता है पीन है कि यता यहा हुआ सुबहा स्माइक प्यां कि रहा नदी क्यों रहे कि मेरे च्रोप पेस्ट का इस्तिमाल बढ़े कहा कि हुआ तब बताना ये मेरी मा की कमाई है इसमें मेरा भी अधिकार है अरे क्यों चिरता है इससे कल को शारी करके चली जाएगी अच्छा फिर तो और मुसीबत होगी कल इसका पती आकर मेरा शेविंग किट भी इस्तेमाल कर लेगा मिस्टर विशाद देखो मुझे मेरे नाम से मन पुकारो हजार बार बोल चुकाओं तुम्हें तुम अपने जिम्मेदारी नहीं सभालोगी तो मैं भी तुम्हें भर्या नहीं कहोंगी दो हजार वर के चुकी हूँ अरे बस बस करो तुम दोनों हर रोज यही नाटक है तुम अरे इसे तयारी करनी है शाम को लड़के वाली जो आने वाले मेरे पास अकच्छा अडिया है उन्से को यह नहीं सीधे राशनी दुगान पर पहुंच जाए वहां पर इसे अच्छी तरसे देख लेंगे इस भूतनी कासली रूप वहीं दिखाई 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 उन्ह हाई डैड चलो हजार उपे निकला नहीं निकालूँगा अगर आप सच मुझ मेरे बाब हैं तो अभी के अभी 1,000 रूप निकालू तुम्हारा पाप होने के नाते एक बात कह देता हूँ। अगर तुम मेरे बेटे हो तो अपने अपने हाथों से खुद कमाऊ अपने एु वह वाइस यह कौन रंगा कपड़ा था? ब्लू जीन्स थी और रड़ टीशिट. अरे यही तु मेरे कपड़े यही ते कस्टेमर का कपड़ा है? तु कहें भेंजे? रहना लाइ, बुरू की तर पुत्ता, बुरू करा तर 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 वाव। हूँ, सैंसी। अबे यह क्या कर रहा है, वो कस्टमर की नावी अबुकर जूते पड़वाएगा, सोच रवी। तैं तैं, आज की मसालेदार खबरे आप तक पुचा रहा है यह क्रेजी चटू। खोली नंबर 22 में हमारी गिर्जा किसी लड़के के साथ घूम रही है। एवशाहिन के ने टावर में एक जबरदस पंजाबी जोड़ी का आवमन हुआ है। फिकल्स, पास प्लास। और खोली नंबर 27 में, अमारी लिटा पाजी के खोली के तारूल पर नाइम आ रही है। खबरावे बागी है दोस्तों, खोली नंबर 42 में, अमारी फातिमा सालिम के दर भाग गई। अबे क्या हो, इतना क्यों रियक कर रहा है। खुशी का रियक्षिन दा यार, बाती बाच चले गई। उसके जोटी बन तर आराम से लाइम आर सकता हूना यार। इले खा, तु भी खा, उसे तु दिख। तुछा बाइटी आमर घारे तु जवाने के सकी। बाइटी, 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 बाइटी जोटी, बाइटी, बाइटी, जोटी, बाइटी, चल, चाड चाले टाएटी, चल! सुनो, अन्ना, चाड चाएट किसके लिए है? वो, देखो, मुझे चाल लेक्षित पैठे ना दिवार पर, वो मांग रहा है। वो मांग रहे हैं है। ये, चल निकल यासे। उनसे कहते जब तक पूराना इसाब क्लियर नहीं होगा तब तक कुछ नहीं मिलेगा चल निखल अन्ना कीचल पर पत्थर मारोगे तो कीचल अपने उपर ही गिरेगा ना उन्हें कैसे सबक दिखाना यह मैं बताऊँगा यह चोड़े क्या कर रहा तू लड़कियों को तारते वे कुछ भी पी जाएंगे गाठे आप टेंशन मतलो यह लीचे स्पेशल्टी कैसी लगी यह सबसब चाय नहीं यह तो हसीनों की बाया तेरी चाय का स्वाथ तो इन खुब्सूरत फूलों को देखकर और भी निखर के आया है मेरे निखर कभी विशाल की चाय पीके हम हो गये निहाल आपकी चाय से तो मेरा तिल गार्डन गार्डन हो गया क्या तो यह सुन्दरियां कौन है यारे बैचलर पेपसी दो मेरिंडा अब इजवाता हूँ यह ले होने देदे अच्छा हुआ लड़किया आ गई जहीं मोगाया पैसे मांग निगा बेकाता अभी मांगो जाओ ना अभी लेचा अब तक का इसा बताने ताव तुम लोगो इस्वा बगान रागे तीन सो पच्छिस हो गया है अभी पैसे चाहिए लड़कियों के सामने इस जगा भाजी पाला करते हैं क्या लिए पैसे देने के लिए कह रहा है आपको सुना ही नहीं दे रहा है क्या बताने के लिए थैंक्स आच्छा विश्णा मेरे पस अगर तेरे पार चुटे है तो तो दे दे मैं बात में दे दूँगा जा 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 आप लोग दे देना वो क्या है कि आज तो बैंक हो लिटे है इसलिए मैं जरा तू दे दे देता हूं लगता है बस घर पर ही बूल गया एक काम करता हूं लिके आता हूं अबे रुक अकेले कहा जा रहा है तू मैं भी तेरे साथ आ रहो रुक्चे यार बाइ अबे और भी किलें यहां पाई अबने जाता है उसके पीचे बहुरा जाता है तू नहीं समझाए हुआ हुआ है तुम लोग घर से चड़ते हैं औरे का भूम बतल गया हाँ सुहारी राहे जा हाँ नया रास्ता हाँ नहीं आशा कि किरण हाँ अब क्या वीच्छा करना चाट वो फैंटास्टिक लव्ली इसके कालों को देखकर तुम मेरे दिल की धड़कने बढ़ गई है कहीं बर ना जाओ यार अले अपरे आखे तो देख सो आख शी इसके सामने पानी मांगी कि यार अज़ित अब मुद्र्शित देखो प्रफश्च नहीं बढ़ एक आपने डर्म और पोलाए भोटू पर लगाने के लिए लिपस्टिक निकाल रही होगी तो देख लेकरा है अभे, इसने तो मोबाइल लिका ना, यार? हलो, पुलीस कंट्रोल रो? अरे, अंकल, मैं रेखा पॉल रही हूँ. नहीं, नहीं, अंकल, मैं दस पचे की बस से बस सफिहार जा रहे हूं अपटी जॉब पर. हाँ, लेकिन बस में चार आवारा लड़के मेरी साथ बड़ी मत्तमीजी कर रहे हैं, अंकल, हाँ, बहुत परशान कर रहे हैं मुझे, हाँ अंकल, वो रासे में मेर्का पर स्टेशन पड़ेगा ना, आप आप ऑफिससे से बाफ करेंगी ना, थाइंक्यू, आंकल, बाई, अर हाँ, अंजली, हाँ, अच्छा हुआ, तुम यहीं मिल गई कवीता, क्यों, क्या बात है, कुछ दिन पहले मेरे अंकल का स्वर्गवास हो गया था, आज उनकी तेरवी है तो मुझे जाना पड़ेगा, अगर नहीं गई तो आउंटी बहुत बुरा मानेंगी, अरे यह तो व हाँ, हालो, हालो, हाँ, क्यों तो चुना लगा के निकल गई, आज बचके कहा जाएगी, यह हमारी गली है, हमारा माला है, जिला है, और यह अगर तुम बचाओ बचाओ चिलाओ जिलाओगी भी तो भी कोई मदद करने नहीं आएगा, चाहे तो तेरा यहीं रेप कर सकते है लेगिन करेंगे नहीं पता है क्यों हमें इतना दमी नहीं है और हमें प्रैक्टिस भी नहीं है बख्वास कर ली हो तो आप मैं कुछ कहूं शक्कल से तो चारो हीरो दिखते हो पर सबान खोलती ही साब को जीरो हो जाता है और नहीं तो क्या उस तर बस में मुझे बॉलिवूड हेरोईनों के नाम से चढ़ा रहे थे वह टेस्ट अगर उसकी चगर एंजली न जोली या कैमरो डियास जैसे हॉलिवूड हेरोईनों के नाम से चढ़ाते तो पता है मैं कितनी खूश हो जाती हूँ तो बैट आप लग बस दिखने में ही अच्छे हो और तुम्हारी कमेंट्स तो बखवास हैं अरे बाप रे तुम इतनी फॉरवर्ड लड़की होगी हमने तो सूचा भी दी था ओके पास्ट इस पास्ट आज से ही हम सभी अच्छे तोस्त हैं आज वैसे तुम यहां कैसे रूम नंबर 47 में में अंट्य आटी रहते हैं तहीं आज उनकी 50-फी सालगिरा है तो मैं लो इने बधाया देने जा रही हूं अगर चाहो तो तीम लोगों मेरे साथ जा सकते हो नो परप्रल्लम तुम्हारी आट्छ आंटी की सालगिरा मतलब ने तो हम ज़रूर तुम रहे साथ चल कर उन्हें ब जाने वाले को आज तक कोई रोप पाया है बहला ऐसे में बस आपको हिम्मत से काम लेना होगा हाई तुम इतनी चल्दे मिल भी ली जाना तुम लोग मिलकर आओ तो बस यह रिखना हाँ हम अभी अंकल आंटी को बदाई रहाते हैं अनिये है जला आपकर चल्दे हैं हाँ जल आपने चल्दै आँटी आकटी के आपके और्रेस्थ है बच्चे हो यही अमारी श्द्कमना है रहाँ की जोडि जी हजारो सार साल के दिन हो दस हजार आप तो जोनों के लिए हमारी यही आर्ज हो पच्छास ही जालगे रके सुआगराद में बारत्वार्गर ने हलो यार यह तो धोगे मास निकली हमें भीर से उल्लू बनाकर चली गई आखिर हमसे बचके यह जाएगी कहां हम इसे छोड़ेंगे नहीं हमें जरूर वह उसी बस्टॉप में मिलेगी क्या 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 गादा डाले सेलपोल, पुलिस कंट्रोल रूप, पचास में साल गिरा आंटी की, तुमने क्या सोचा था, कि तुम हमें भसबा कर बचके रिकल जाओगी तुम्हें आमसम से डर नहीं लगता हां क्या कहाँ लेडिस बस पे चड़ के लेडिस को ही चोगे, चलओ घ्रा यामेक तुम्हें आंटी तुम्हें lon साभाण अरे चाहँ का रम कि अग्रेश के अग्रेश कर दो प्रॉब्लम ने कि जोट पॉल रहाला कुछ पासदना है एक बार किसी लड़के ने की लड़की को छेड़ दिया था उसके प्यारे प्यारे चेरे पर मैंने आश्व के लिए क्या वो बोटल है प्यामारे पास और उसमें असिट भी पचा है अब कल ही एक लड़के ने लड़की की सब पर हाथ डाला था उसे लॉक अप में खत्प कर दिया पर देवी थे सर आपको प्रमोशिंग भी पिलाना है सर अम सब से बहुत बड़ी गलती हो गई हमें जाने दीजिए सर लेड़ी बस में क्यों चड़े थे सर इसके तादी बड़ी सिरिया से हॉस्पिटल में पिटे बोल इसले खल बजी में हम लेड़ी बस में चड़ गए सर लॉन से अपोलो हॉस्पिटल सर सच सच कह रहे हो ना किसंद सर बैट किसंद बस आखरी बार तीजरा हूँ इसके बाद किसंद सर उनकी माँ अपोलो हॉस्पिटल में ही है प्लिस यूच शूच शूच तुम सब लोग जिस पस्टॉप से बस चड़े वो ही तो अपोलो हॉस्पिटल का पस्टॉप का अपोलो नहीं खोलोगे टाल दो इन सब को लॉकप के अंदर और मेरी काली वाली बैट लाओ चल्दी लेकर रहा है तुम यहां पॉलिस स्टेशन में आपको अपने दोस्तों में शादी के कार्ट्स बाटने थे ना तू यह लीजे मैंने सुचा कि अरे तुम सब यहां क्या कर रहे हैं देखो हम किसमत के मारे कहां फस गए हैं यह तरह तोस्त है क्या है पूछने वारी कौन सी बात है सर राजू बच्पत से हमारों पेंच में ठाए घ्लास में थे वह सब छोड़िये डड़ी यह लोग यह यहां क्यों आए हैं यह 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 नहीं आए मैंने लेकर आया हूँ लेडिस स्पेशल बस में यह सारे लेड़े लड़कियों को छेड़ रहे थे लड़कियों को छेड़ रहे थे क्यों बेसालो यह आदत अब तक छूटी नहीं क्या तुम्हारी डैड़ी अंजाने में शायद इन लोगों से गलती हो गए इनकी तरफ से मैं आप से माफिय मांगता हूँ जोड़ दीजे इन है वैसे भी क लड़कियों को छेड़ते देखा तो छोड़ूगा नहीं ऐसा हो अभी नहीं होगा सर लड़की दिखी तो हम रास्ता बना लेंगे सालो तुम्हें अपने बाप से छुड़वाया है मैंने मेरी शादी में आना मन भूला अगर तुम लोग अपनी हरकतों से बाज नहीं आए तो तुम्हारा किस्सा ही क्लोज कर दूगा याद रखना जारी लड़कियां उस तरफ बैढ़ी है हद में रहना वरना वो मेरी काली बेल्ट याद कर लेना आपका काम कैसा चलो है अपना दो मंदा चलो है तुम सब्सक्राइब क्या दिया है ओ हेलो आंटी तरफ बुम्हारा किस्की खिर और प्यारी भी निख्ण् सेधस्ट्स आपका सेधस़्िंग लिग किस्ट्स वो तरह तरह डर्थаний ठुम उनार्ट ओर आई उतALS और हो फ्सक्राण बहुँ tem झाल मर गए इस बार तो उस लड़की न रंगे हाथ हुआ में रिकॉर्ड कर लिया है अगर उस गेंडे इंस्पेक्टर के हाथ वो टेप लग गई तो वो हमारा अपबा जब डंपा कर देगा हर बार आसानी से बच जाते थे लेकिन इस बार तो खड़े खड़े ही लग गए हम तो सब्सक्राइब कर लेकिन तुम लोग तो चार हाथ आगे निकल गए यार सालो सीधे दुल्हन के कमरे में ताख जख करने लगे थे तुम लोग का तो गेम खतम यार वह इंस्पेक्टर तो काट के रख देगा तुम लोग तो बढ़ गए यार मैने तो इसे कहा जाके दुल् तैंटीस चोंतीस अंजली सारा सामान आगे है ना हाँ पापा सारा सामान आगे बहुत बढ़ा इतना सारा सामान हम अकेले कैसे जमाएंगे कम से कम चाहरा आद्मियों की जरूरत होगी क्या जोक मारा यहाँ अश्यास पड़िया किल गए अब हाथी की बच्ची देगा हाँ और यह लड़के तो फारी फार का आथी के दमारे कलकर टुप्ड़ कर रही है जूप्ड़ को नहीं नहीं है शूप्ड़ मारी बेर्न ने ग्लासिस नहीं है बिल्कुल नहीं है पड़े जाओ तुम्हें चार आपनियों की ज़रूरत है ना मैं चार मिनट में लेकर आए चलते हो क्या चलना है पुलिस टेशन चलना है अप नहीं तो हमने आज ही यह नया घर किराय पे लिया है यह ज़रूर नहीं हमारी मदद करतो हम और समाव उठाएंगे हां पता है ना क्या सट में तुम तुम तोनों का तो फिर भी ठीक है लेकिन तुम तोनों अगर यह कैसे इंस्पेक्टर अंकल के हाथ लग गया तो पहले याद दिला दिया होता तो अच्छा होता जब तक कैसे त जरूर हम जरूर करेंगे दाट्स गुड चलो देदे यह लीचे दूल यह लोग क्या कर रहे है वक कराब है ला इस लिए यह पहुंच गया है एक आइडिया है सामान ठीक करने में इस छोटू की वदत लोगे तो अच्छा होगा मतलब यही तुम लोगो को सुपरवाइस कर जलना से जलना सब्सक्राइब करना कर दो दो है जराप इधर को आईए यह पटाएए जवानी के दिनों में कैसी लगती थी पहले जिसकान के लिए हो वो खत्म करो बाद में देखता हूं तुम लोगों का क्या करना है और तुम यहां खड़ी मत रहो पीछे आओ मेरे प्यारे दोस्तों लगता हिए हमारी जिदे की का आखरी दीर है तुम लोगे हाथ पर अभी से भूल गए क्या जला जल्दी काम चुने करो मिस्ट लवी तुरा टेबल को खिता कर सोफे के पास रख देना मिस्टर विशॉल इन कुर्दियों को तुम टेबल के इंग अब देना मैं देखने आऊंगा और यह कच्रे का डिबा उठाकर टीवी के ऊपर रगों विवकूफ कच्रे का डिबा उठाकर टीवी पर अगदू जा बहार बराम्दे में रखका ला या टीवी रख्या हूं तेरी तो अकल के घासे ने गई हातिकी ज़रा खातियों तुम मेरे तुम डिबा के बुता, जया झवी भी करो हो यह, प्रूकर है को धातियों क में जडू अहू धदू तुम है कि अच्छा जमाया बेरी गुड अश्का जटा में तो इतनी जल्दी भी क्या है कितनों काम बाकी है पानी भरना है पत्त धोने है कपड़े धोने है पहले ही दिन में तुमने उनकी चुट्टी कर दिया आत विलाओ आत विलाओ रिंग हो रही है इंस्पेक्टर की आवाज पता ना उसी की आवाज में बात लए पकड़ हलो अंजली मैं बोल रहा हूं इंस्पेक्टर अंकर बगल की फोन बुच ने ने सॉरी फोन बुच नहीं इंस्पेक्टर अंकर अरे अंकर आओ मैं ही बोल रहा हूं बेटा आवाज तो ठीक है ना तुमने पहचा लिया ना आवाज थोड़ी बदली से लग रही है वो थोड़ा सा जुकाम हो गया है वो कहते है ना गल्ले में खिच-किच होगी है रताये ना आंकर कैसे के लिए फो क्याम और एंटेस्टर जल्दी से मै Einstein कि ने खषज कंटो कैसे को अंतरल दोस्तत कॉल्ग ख़। एक बर वो कैसे टाने दे फिर बता दे तू पहले बात कर अहां बेटा उन्ही नालाय कावारों को देना हां ठीक है उन्हें भेजी जे ओके थेंक्यू माइडियर बेबी इतरा जाब क्या यह है बनाते हैं तुम यह इंस्पटर अंगल कहां से और वहां तुम लोग यहां क्या कर रहें अब हमें मैडम के लेवर्स हैं सही वक्त पर आयो इस शादी की कसट में तुम आपने देख लिया क्या साब कुछ देख लिया मैंने तुम जैसों को तो बास सीधा गौली मार देनी चाहिए वैसे गन आपके जेब में यह रांकर बाहर निकाली ना अले कहा गए करते क्यों यह दिखाने के लिए यह सब हमारे रिष्टे दार है यह दिखाने के लिए तुम शादी में पर कसट सिखाए वो आइंदा जब भी किसी फंक्शन में जाओगे तो वीडियो में हम जरूर दिखाए देंगे सार अंजली बेटा मैं चलता हूँ इसका मतलब हमारी फूटेच कैसेट से अगर उस गेंडी को पता चल जाता तो वो पक कहा हमें उल्टा लटका देता पता है तुम्हें तुम लोग इतने डरे हुए क्यों तुम लोगोंने मेरे सक शरारत की तब मैंने भी तुम लोगों की थोड़ी टांग खीच ली जस्टेट फटाच ओकी लट्स फगेट अज क हाई विष्णू मेरा नम भानो है पोस्ट बॉक्स तो बंद कर लो यार चलो ठीक है आजसे हम दोस्ट बने हैं तो मेरे घर पर इस बात पे चोटी सीट चलो अंदर आओ जलो आओ नाओ बैठा आओ तुमनों आपस में बात करो मैं दो मिनिट में आती है हेलो कहां जारी शून पापा नहीं है बाहर गये है मुझे चाय बनाने थक नहीं आती है औरे चॉन आने कि क्या ज़रूरत है किचन में सामान भावं तो पड़ा होगा ना सामान तो है प्ड़ा अरे मुझे आता ना चलो दुखा क्या बात कर रही हो तुम्हें भानु की टैलेंट का नाजा नहीं है इसके डैट केटरिंग की बिजनिस में मास्टर है हां और यह उनसे भी दो हाथ आगे है तुम बस देखो यह चुटकी में साब सेट कर देगा अबे तल जाना हाँ भी लो हुआ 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 है हुआ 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 है नेश्टा तैयार तेस्टिट फ्रीज खुश्पुसे तो सारा घर भेका अब इखा कर देखे हूँ क्या हुआ हुआ है क्या हुआ है क्या प्राब्लम क्या रहे हुआ है आज तक मैंने इंडियन खाया चाहीज खाया कॉंटिनेंट लगे लेकिन इसकी सामने वो सब पेकार है यह दुस्तों पाफ है अब तो बहुत ही बड़िया बना है इतना अच्छा खाना बना मैं बना सकती हूँ क्या पापा यह यहां इनों ने बना है इनका नाम भानु नर्क एक स्पेशलिस्ट है यह बानु तुम्हारी होने वाली बीवी सच में बहुत लगी होगी बड़ी ही खुश नसीफ होगी वो लड़की जिसे तुम जैसा पती मिलेगा बड़ी ही खुश नसीफ होगी वो लड़की जिसे तुम जैसा पती मिलेगा बाइट वे पापा मैं इंसर मिलवाना तो भूली थे इनका नाम है विशाल वेरी गोड पोई और मेरे लिए तो तुम बहुत अच्छा लिखोगे ना क्योंकि हमारा रिष्टा ही कुछ ऐसा है हमारा रिष्टा आप इनका नाम रभी है नमस्ते अटी मेरे पास तो कहने के लिए कुछ है नहीं पहले तो ऐसा क्यों कह रहे हूं? दर असल इस्टीम का कैप्टन तो यही है, अरे सुनिये, जिर आपने माबाप को इनसे भी मिलवां दीजिये, वरना सास भूल के यही मर जाएगा, आप यही नॉर्मल हो जाएगा। एक्चली देखा जाये तो, आज के दिनके मैनल तमाज तो यही है, विष्णू, मिमिक्री आर्टिस्ट, तुने के सतमा, इसी का का भी फोन आया था, सही का है न, ओ, अभी थोड़ी ते पहले ही फोन किया था मुझे, बेटा अंजुली, वो वीडियो का से जल्द से जल्द मे मिमिक्री, यह तो बहुत अच्छी बात है कि तुम्हें यह अच्छे फ्रेंट्स मिल गए, हम यहां नहीं मिले थे पापा, मैं तो इन्हें बहुत पहले से जानती हूँ, पहली बार बास में, अपने पापा को फ्लेश बैक में ली जाने की क्या सरूरत है, अब यह हैपी सी जल्दी नहीं कह सकता है, मैं तो सुबह चार बजे उठ जाता हूँ, उठने के बाद जॉगिंग, योगा, बताने के रूच, तो पर तै रहा, कल सुबह पांच बजे जॉगिंग पर मिलेगे, ठीक है, ओके, बाइ, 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 अरे, क्या चोर-चोर, I'm your son, अभ का हो, अन्रा हो गया हो, का हो, एकर मतलब, इस सपना नहीं साच है, अरे, विशान, ये क्या, यहां पेट के नीचे बैखे, अकेले-अकेले कौन सी कवीता लिख रहा है, नहीं, कोई कवीता नहीं है, अगर नहीं, तो फिर क्या चुपा रहे हो, या मुझे भी नहीं दिखा सकते तो, नहीं, ऐसे फाल्तु में कुछ दिख रहा था, तुम्हें क्या दिखाओ, वो जो भी है, फाल्तु है, अच्छी है, इसका फैसला मैं करूँ, जड़ा दिखाओ, नहीं, एंजली, पीस, अरे, दिखाती हो की नहीं, सबस्तिक, इस कवी तको तो फ्रेम करा की, मैं हमेशा आपने दिल से लगा कर रखूँ की विशार, इसका भी तका एक एक लब्स, हरी कलपास, इसका एहसास, एक्सेलन थाक्यू य丘न दो माझे को. प् terribly жить? लगी जटेал गजाए हुवाइगा। यूवाद। इक कर दो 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 यूवादू कॉफू है, यूवादू हलो, टूर अंकल! निवा थे आन्कल! कलद क्या भी, अंकल? बाभाभाभाभा कितने अच्छे संसकार दियें तुम्हारे माबाप ने और एक मेरा बेटा है कि अब चलों तुम लोगों से बात का था तो इभी बाप अपना बच्चा से यहीं कहेगा कि अपना आवारा दोस्तों के साथ मत घूंबो और ना जिन्दगी भी जहाननुम हो जाएगा लेकिन हम ऐसा नहीं कहूंगा इन अलायक के साथ घूंगे अपना जिन्दगी मत खराब करो ना तोहीं सुधरेगा ना तुम लोगों को सुधर ने देगा आपने हमारी आँके खोल दी अंका जी अरे लड़का तो बील में चुपल आसनीन का साफ है अब तक तो हम इसे कुछ और ही समझ रहेते अंकल आप पता चला कि हमें बरबाद करने माला यहां तुम लोगों बाबुजी आपके कप्रे लाया हूं पुल मिला के सो रुपे हो गए सुनो आज से तुम विश्नु के ऊपर और कभी नहीं चिलाओगे कहते हैं के इंसान पहले जानवर था पर यह ना लायक तो जानवर से भी बटता है मैंने कह दिया ना तुम उसके ऊपर नहीं बेटा है फिर भी ना चिलाओ बेटा है इसलिए तो कह रहा हूं कि उस पर चिलाना मत लेकिन हम उसकर बाब हुसारो मेरी बात वो तुम्हारा बेटा है और तुम उसके बाब हो इसलिए मैं तुमसे कह रहा हूं कि तुम्हें उस पर चिलाना नहीं है लेकिन बाब हम उसको पान पोसे बना किया है तूमसे मारे जनम दिया अपना पेट काट कर जनम दिया पाल Dutyistes बाबो Не नहीं चलमेश द्री मेरे मैं चलाना डाना-ठम Bennett आफ भेंड को जैद है बार Spaßathy यार यह विश्णुक आ रहे गया इसे तो कभी भेजना ही नहीं चाहिए हमेशा ऐसा ही करता है यह देख आगया बेल काड़ किया हो लिए तुम लोगों को प्लीज अंजली नहीं बताओगे तो जाओंगी नहीं मैडम अंजली हमें प्यास लगी है किला सुख्राइस लिए बीर पीने वाले हैं अब ठीक है अब तुम जाओ गुट नाइब रोट पे घर जाका क्यों नहीं पीते क्या मजाक कर रही हो क्या अगर घरवालों के सामने हम बीर पीएंगे ना तो वो लोग हमारा खून ही पी जा चलो जल्दी चलो जल्दी का ममी पापा यह लोग यहां बैटकर बीर पीना चाहते हैं हम नहीं आना चाहते थे पर यह जबरदस्ति हमें यहां ले आई कोई बार भी पिटा इन लोग कोई गया थोड़ी हो पिलो ना अच्छा माँ जर अंके लिए कुछ खाने के लिए बना वो ड्रार खोलना है क्यों इसके अंदर बंदूक रखी हुए यह ओपनर रखा है ओपनर आई अब यार एक बात बता यह सच है सपना है अंकल हमें ओप्र थमा के जा रहे है और अंटी अमरी लिए पता नहीं क्या नाश्ता बना रही है कहीं सारगा सारा परिवर भी अबने बास तो नहीं है अब आपक्वास बन करके पीना शुरू कर यार चिर्स यह लोग हमारे उपर किता प्यार तरसा नहीं यार बरसा रहे है यह बेर के बाद ना जवान लड़ खड़ाने लग दिया अब यह बिटा खालो मैं और ले आती है एक बात बताओं इस सब का प्यार देखर मुझे मर जाने का जी कर रहा है मरने से पहले मैं बस बातरूम जाकर अपने आपको थोड़ा हल्का करके आता हूं पुरा मत मनना है हुँआ मापकस अनिक्या प्राद मर्था आपकस अनिक्या प्राद मर्था अरे जारा समाल के वरना ओके अजय कोईचे अष्टब अधर ठीज़र चॉसो फटेंदी सब्सक्वार चॉसे उनरी है मेरे बेटी की आलत कैसी है अरे तुम्हें बताओ मेरा ठीक हो जाए अब चिंतावाद कीजिए अरे मैं इसके लड़की देख रहा हूं इसकी शादी कराने की सोच रहा हूं इतना बतादू यह शादी के लाइक तो है अब हमें कैसे पता होगा आप डॉक्टर से पूछे जिए न तुम्हें भी क्या पता होगा बाई हलो हलो सिस्टर देरे बेटी की आलत कैसी है बहुत खुण चला गया है अरे खुण जाता तो जाने दो ब्लाट बेक से महुआ लेंगे पर क्या वो शादी के लाइग है मैं जा बेचारी को कोई एक्स्पीरिश नहीं है नामस्ते नाट्र साब नाट्र साब क्या मेरा बेटा शावी के लाइक है कौन है आपका बेटा वही जिसके जिप अटग गई थी लएव थी जिप निकाल के भेग दी नाइन फो डर गया था लेकिन वह काम का तो है ना क्या जिप मैं उसकी जल्दी शादी केरवाने वालो मेरा वाइशब आपके हाथ में डोट परी नो प्राब्लम नो प्राब्लम आप अपने बेटे की शादी बिंदास कर लाईए आगे का सारा काम मैं संभाल लूँगा शुकर आप जारके जान में जान आई अरे यहां डरने की यहां सुरत है आज तुम घर जा सकते हैं तुम यहां से चुट्टी मिल जाएगी अरे बाहर किसी को यह बात पता तो नहीं है ना लौट स्पेकर पर पज़ना बाकि है आपके पिता श्री हर आने जाने वाले से पूझ रहे हैं मेरा बेटा शादी के लाए से अपना मूह नहीं दिखा पाऊंगा तुम पर मुझे विश्वास नहीं है कमीनों वादा करो उसे कछ नहीं बताओगे भगवान का शुक्र है कि कुछ ज्यादा को अलेश किसा है करते हैं मरल का जनम बहुत तपंसा के बाद मिलता है जिनगी के आखरी वक्त तक सिर्फ य बेटा शर्मा जी आप मेरे बेटे का हाल पूछना इससे मुझे बड़ी तसर नहीं मिली पता कितना गावरा गया तरह मैं पिता श्रीम सिर्फ यही लोग है कि और लोग भी आ रहे हैं मौलने के सभी लोगों को बता दिया मैंने सब एक एक करके पूछने आएंगे वेरी ग हम सबका ये फैसला है कि आज से दारुपीना बंद चलिए भेबात बग्की अच्छा सा महरे देंकर शादी कर देते हैं लेकिन सगाई के लिए कल ही आज़ा जैसा कहे हम चाहते है कि सगाई के दिल लड़की ये साड़ी पहले ये हमारी तरफ से एक छोटी सी भेट है भाब आप बहुत खुश किसमत हो भाई साब कल सगाई का कामकाज भी आप सब बिलकर संभाल दीजेगा इतने साल से हम तुम्हारे बड़ोसी का इतना भी नहीं कर सकते है क्या कि तो समाल लेंगे ना बिल्कुल समाल लेंगे चलते हैं मैंजी आचा है नमस्की जी अच्छा हम चल पर जरूर रहना अधा क्या वह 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 अंजली तुम इतने टेंशन में क्यों भानू कहीं बातरूम तो नहीं गया आपके बाइरस नहीं होगा देखो जना भागाए अरे यह लिगर आया यह वह क्या है ना इस रेस्टरून का जो कुक है वह अच्छा खाना नहीं बना पात यह मैं खाऊंगा चलो ठीक है भानू और तुम सब भी सुनों एक बहुत इंपॉर्टन अनॉंस्मेंट क्या बताओ कल है ना कल कल में गाड़ी निकल जाएगी बोलो ना कल क्या है कल इस ग्रीट अंजली का बर्दे है इस तरह विश्करने से काम नहीं चलेगा कल मेरी घर मे सजावट जरा ठीक से कर देना पुआ जी लड़के बालों ने जो साड़ी दे थी वो कहीं नहीं मिलें यह क्या कह रहे हो मैंने तो बही रखो थी पता नहीं कहा चले गई अरे भागवान मंगनी तुम्हारी नहीं है उस लड़की की है जड़ा जल्दी करो सुनिये सुनिये जी वो जो कबर्ड में रखे थी मेरी कान की बाली वो मिल नहीं रही है अजी सुनते हो मेरी चूड़िया नहीं मिल रहे है एहो सुना थो 10,000 रुपया चूड़ी होई गवा घर से अजी का क्या अघर आएए आपे ए ?ई क्या हुआ बहुत बुरा हुआ बहुत लड़के वालों में जो मंटी की सारी दीत्री वही नहीं चोड़ी हो गई है अब तो आपकी बेहन के शादी भी रूख गई है क्या कहा मेरी बेहन के शादी रूख गई अब क्यो रही हो अब रोकर क्या फाइदा वो गयाना इज़त का फालूदा शादी की खुष्षी में घर ऐसा सजाया की शोरू मना दिया कौन आ रहा है कौन जा रहा है इस बात भी कोई ख़बर नहीं तुम्हारी बेहन के लिए बहुत अच्छा रिष्टा मिलने के कुकुल काइंका कुटि पर विश्वास करके तुम्हारे अपर पर भी पथर पड़ गया है चोर दीवार फाणके घर में खुसके भॉसके बोक्स का ताला तोड़ कर पैसे चुरा कर ले गया यह तू मिलता रहे गया कुकुल का इंका। तो कॉन? उसके पिता है क्या? नहीं सर, मेरी मा का पती अरे बोले में भी शाराम आरी है सर और नहीं तो क्या पहले तो अपने घर की देखवाल भी ठीकसे नहीं कर पाए और जब जोरी होगी है तो यह यह कहके भीड जमा कर रहे है और आपका ताइम वेस्का रहे हैं अरे तो आप क्या, वोए भी नहीं जुदार सकता है सेर्ड, सब्सक्राइब सब्सक्राइब करें अपनी चैनल से आपके जाए जो ले तुम ले तुम रब धर्वाना करें बिठाए ले जाए मुझे तो सोचा ना तो नहीं दियाओ, लेकिन यह तो बात क्या है मा, यह तो मेरे मद्डी की साड़ी है यह तो अहीं साड़ी है उसने जो बालिया पहनिया हो मेरी अजू सुनिए, उसके हाथों की चूड़िया भी मेरी है लागत है, हमर घर से जो 10,000 रुप्या चोरी हुआ था इहीं चुकरिया पर लुटा आदियो होंगे, हमार तो रहलो अजू से लोग ऐसे नहीं मानते, तुमसे बात कैसे मनवानी है, आमें अच्छी तरह आता है यह साड़ी मैंने ही से तफ़े में देती यह बालिया मैंने ही से देती यह चुड़ीया भी मेरी देती अपने घर से 10,000 मैंने ही चुड़ाय थी पुट्टी बेशर्मी की हथ है, तुमसे तो गली के कुट्टे भी अच्छे होते हैं, भूपर जे नातक कर रहे थे यह लड़की, इन सब को ट्रेनिंग तुने दिये क्या? इतनी महेंगी चीज़े लेते बड़, क्या तुझे जरा से भी शर्मी आई लड़की? बहन की शादे तुन जाएगी इस बात की तुशरमी से है नहीं, इसका रिष्टा तोड़कर तुम भी कभी खुछी से नहीं रहाऊगी, भरबाद हो जाओगी, भरबाद! महारानी, अगर तुक्तों गाना कप्र का इतना ही सौक है, तो कोई और धंडा ढूंड लो, अमरा बेटा को क्यो खराब कर रही है? आप देख के रहें, इंस्पेक्टर साप, इन चोरों को अच्छी सजा दीजिए, इन लड़को को शेय देने वाली इस लड़की को और हमारे बेटों को जेल पे डालेगे, तो चले! आप इसे छोड़ दीजे, हम अपनी गल्ती मानते हैं, सर आप चाहे तो हमें जान से मार दीजी, लेकिन अंजली को छोड़ दीजे, प्लीज अपनी बर्दे का खाने के लिए के लिए तुम लगों को अपनी घर में चोरी करते हुए शरब नहीं आई तुम लगों को इस तरह चोरी के गिफ्स देने से अच्छा, अपनी महनत और इबात्दारी के कमाई से अगर तुम लोग भी नहीं चाहिए, बस एक बार दिल से तुम्हें कितनी खुशोरती पता है, आज मेरे जनन दिन पर भरे बासार में लोगों के साब ये चोरी की चीज़े पहन कर, ऐसा लग रहा है कि मैं बिना कपड़ों के घड़ी हूँ, हाठ जोड़ती हूँ तुम्हारे, इस तरह की महरबानी नहीं चाहिए मुझे, तुम्ह आज के माद कुछे अपनी शक्यों मन दिखाना, आज से तुम्हें मेरे दोस्त नहीं हो, दुश्मनों, दुश्मनों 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 मही रुप जाओ, अंदर पताना, इतना सब कुछ हो जाने के बाद तुम्हारे अंदर आने कहिमत कैसे हुई, मैं कहती हूँ, मही रुप जाओ, चले जाओ यहां पे, नहीं को मैं पुलिस को बलाओंगी सच यहीए कि मैं तुमसे बहुत प्याब करता हूँ, जो हो उसका मुझे बहुत अफसोस है, यह मैं तुमसे बहुत क्यार करता हूँ, अगर तुमने मना किया, तो मैं अपनी diyorsun को मैं अपनी जान देदूंगा प्लीज फोन मत काट देना मैंने जो भी किया उसके बाद जायज है कि तुम मुझे ना बोलो पर मैंने इसा क्यों किया पता है आई लव यू अंजली तुमने अगर हां कहां तो खुश नसीब समझूगा और अगर ना कहां तो इस दुनिया से हेलो अंजली मैं विश्नु कोल रहा हूं सामने आकर बात करने के हिम्मत नहीं है आई लिव यू अंजली शायद तो मुझे समझ सकाऊ तुमने यह लेटर दिया है माफ करना अंजली जब से हमारी दोस्ती हुई है तब से तुम मेरी प्रेंडा मेरी कविता और मेरी सिंदगी हो अगर तुमने मुझे ठुकरा दिया तो फिर मैं यह कविता ही क्या यह दुनिया ही छोड़ कर चला जाओंगा तुम्हारे बिना मैं मर जाओंगा तुम्हारा विश्नु अजली हुआ यह तास्टेम टैम बह्यां टैटश्रेवगी छोकलीट्ट्स अज़ करें अभी बतने हैं कि कि छोकलीट्स कि यह खिए वाँ खव खव बंदास खव थैंक्यू यह क्या भाईया कोई गिफ्रिफ नहीं मिलेगी क्या गले की चेन हाथ के अंगुठी या फिर घड़ी मैं कुछ भी ले लूँगा इस अनाद को तो कुछ भी चल जाएगा डेदो ना देदो ना जले अरे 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 कि अ कि अ कि अ कि अ अ विटा अभी तेरे लिए कोई ख़त आया है मैंने टेबल पे रखा है अ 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 मैंने हमेशा से तुम जैसे साथी की काम ना की है तो अग मैं मना कैसे कर सकती है लेकिन मेरी एक शर्त है जब तक तुम्हारी जिंदगी सही पट्री पर नहीं आ जाते हमें ये बात किसी से नहीं कहनी चाहिए यह तक कि दोस्तों से भी नहीं हम दोनों की जुन्दगीयों को एक सही दिशा मिलनी चाहिए और मैं उसी दिन का इंतजार करूँगे तुम्हारी प्यार अंजली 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 कि बार किसकी होगी अंजली की अंजली की अंजली अंजली की अंजली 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 के लिए अच्छा रिश्टा लेकर आए थे अपने क्या अरे मना कर दिया है किसलिए मना किया यह नहीं पूछोगे क्यो मना किया अरे लडगा बहुत ही खुबसूरत है करोनों की जायदाद भी है उसके पास और हां एकलोता है वो बेवी काम काज कुछ करता नहीं बस खाता पीता और सोता है ऐसे लड़के को मैं अपनी बेटी कैसे देदू ऐसी लड़की जो खुद महरत करते महिन में तीस हुजार कमाती है अब तुम ही बताओ कल को किसी ने पूछा कि तेरा पती क्या करता है तो क्या कहेगी बैचारी दिन भर खाली घूमता है बस रात में मेरे साथ आश करता है यही कहना पड़ेगा उससे है मने कुछ गलत तो नहीं कहा ना मर्द की पैचान उसके काम से होती है जो अपने काम की और अपने बीवी बंचों के सिम्मेदारे नहीं उठा सकता वो असली मर्द है ही नहीं है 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 कि यहाँभि चपरासी की नौकरी के से वह और कोई नौकरी नहीं है आप जा सकते हैं चपरासी की नौकरी भी चले की सिर काम देदीजिए चपरासी के मतलब किसी काम के लिए मना नहीं करोगा ताइम का कोई ठीकाना नहीं है काम भी भरपूर होगा कर पाओ गए तो ठीक है मेरी बीबी आती होगी वही यहां की बहुस है एक पर उससे बात कर लो तरह को देखो आहीं गई तुमने ग्रैजुएशन कब पूरी की पांच सल पहले सर कोई का एक्सपिरियंस जी नहीं इसका मतलब इसके पहले कहीं कोई काम नहीं किया नो सर तो पांच साल में सिर्फ अपनी जिन्दगी मजे से इंजॉय की एक्जैटली सर Mr. Vivek, एक मुड़ याँ हिये, प्लीज? Yes, Sir. Go down के सारे स्टल्क्स चेक कर लिये तुमने? Check कर लिये सर, सारे स्टल्क्स क्लिएर हैं, सर और एक कंसाइन्मन अभी क्लियर हुआ है. Very good, बैसे अभी तुमारा फिफ्ट स्प्स सेमेस्टर चल रहा है न? फाइनल सेमेस्टर सेर मतलब पास हो गए अब तक रिजल्ट नहीं आया सेर विश यू आल दे बेस थैंक यू सेर जाओ अपना काम कर लो ओकी Mr. Ravi Sir, आप जानते हैं वो कौन है कम्प्यूटर इंजिनिरिंग कर रहा है इसके पिता एरपॉर्ट में मैनेजर है बालू मैं आपको उनकी सेल्वी क्या है? महीने के एक लाग रुपे इस लड़के को काम करने की ज़रूरत नहीं है लेकिन वो अपनी मेहनत की कमाई से पढ़ भी रहा है और यहां पार्ट टाइम जॉब भी कर रहा है और आप खुद को मामूली मेकेनिक की बेटे बता रहे इसके बावजूद पिछले पाट साल से खाली घुम रहे हो बच्चा जब तक दूद के लिए वोई नहीं तब तक माँ भी दूद नहीं देती हमें इस कमपनी के लिए मेहनती लोगों की तलाश है जिन्दगी जाया करने वालों की नहीं यू केन गो क्या बात है भाईया आजकल आप लोग क्या आते ही नहीं आपके बिना ये खाली दिवार और भी खाली लगती है बिल्कुल नाट हो गई है ठीके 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 क्या खाओगे ये बताओ इटली वड़ा डोसा पूरी चपाती अबे चाल हाट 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 बटन अवड़ा पाओ भाजी कालता बजिया समुझा पाओ बढ़ा पाओ क्या भाईया इतनी गुस्ते में क्यो हो कम से कम आजक चाय तो पीलो आखरी दिन है आखरे दिन किसका बै ते रहा हमारा यही घार दूगा नहीं बया फोकर का आखरी दिन है अंना इस होटल को बेच कर अपने गाओं जाने वाला है यह, इस होटल बेचने की कह ओष्ट प्ट पड़ गई बात वो नहीं है बईया इस ओटेल की कमाई से अन्ना ने अपने काउं में चार एपर समीख खरी दी है वही घरवान के सेटल होने की सोच रहा है वह क्या है ना इस पिनर की नॉपटी कार करके मैं भी पाधिया हूं मैं मालिक बनना चाहता हूं में अभी प्रमोशन हो जाएगा ना खाइला खुलार ने तो ना अगर तुम सब मेरत करने को तैयार हो तो फिर मैं साथ क्यों नी दूगी और अगल होटेल का इडिया चल पड़ा तो मेरे घर्टा खाना भी यह इंग से आएगा विकर कि क्या है बात जब अंजली हो हमारे साथ क्या परिशानी की क्या बात है मैंने करना मैं पैसे दोंगी इसे लोन समझ लो हर महीने तुम लोगों से स्तूर भी लेती रहो अरे तो फिर देर किस बात की बटा फट निकालो डाय लाग रुपए कल इस ओडल गाव घार्डन धूंदाम से करेंगे पेश है स्पेशल दोसा करें करें पार्टी आईए टेवल साफ करते हैं आए बताईये क्या लेंगे गरम गरम जो सा नरम नरम उपमान गरम चाहिए ठंडी चंडी चंडी चंड़बत क्या लाँ उससा बाब के लिए इस होटल के मालिक को तुबलाओ अबेचने वाला वो कौन और खरीदने वाले त और आप ये इंफॉर्मेशन मिली कि वो होटल बेज के चलाएं तो नहीं कर रहें ना विश्वास नहीं होता तो उस बोर्ड को देखो आप अन्द्रा बैंक वाकेट के पिनोल के यहां तक के सिलिंडर में बरे गैस की एक पाई तक वह सुलगर के गया सर जाते जाते वह बोर्ड फ्री में देगया हमने सोचा रिटर्न के विटे सर हमें क्या पता था कि यह बोड़ी हमारी लुटिया डुबाएगा बिना कोई पूश्टाच किये हुए आपको इस होटल को खरीदने की सला किस ने दी सर अब जो हुआ सो हुआ क्या वो लोन इंके नाम पर ट्रांसफर हो सकता है धीरे धीरे ये लोग सारा कर्स चुका देंगे पर कौन भरुसा करेगा कल ये भी किसी और को होटल बेचके निकल गए तो ऐसा नहीं होगा सर ये ब इसे लड़कों को बढ़ावा देने साब के पैंक और देश का दिवाला निकल जाएगा फिर आप कि लोगों को बढ़ावा देना चाहते हैं ऐसे लोगों को जो खुद सरकार में बैट कर देश के नाम पर आम लोगों को करोणों का चूना लगा रहे हैं ऐसों को बढ़ाव टो आप अपने सिर करके अपनी जेवर के क्रिकेट्ट चैसे खेलको पताम करने वाले घिलाडियों को तो आप अपने सिर पर चड़ाइगे ऐसे लोगों को बढळवा दिजी सा बढ़ावा देते रहे लिए किसी और को भी मत दिजी यहीं लोग कलकुंटे नक्सलवादी बनकर आपके सामने हैंगे अब भी मौका है ऐसे लोगों को नक्सलवादी बनकर दूसरों के घरों जाड़ने से रोक लीजिए यह सारा देश आतंक बादियों से भर जाए उससे पहले ही अपने आप समझ प्लीज साहारा दीजिए इन नौजमानों को हाँ प्लीज जुआ ही देश के शक्ति है और आप तेरे कोचल बढ़ावा दीजिए इसको तभी देश आप यह बढ़ेगा यह क्या हाल बना रखा है और कब तक ऐसे ही काम करते रहेंगे आप मेरी नौकरी अच्छी है मैं अच्छा कमा रहा हूँ आप और मा मेरे साथ आकर क्यों नहीं रह सकते जब भी बात निकालो तो छोटे को नौकरी मिल जाए उसके बाद आऊंगा ऐसा केकर आप टाल देते हैं क्या उसने एक बार भी सोचा है आप लोगों के बार में कल अगर आपको कुछ हो गया तो बैंक में आप कितना पैसा छोड़ गए यह सोचने के अलावा एक आसू भी पगड़ने से क्या होगा आप बाबा की फिक्र भले ही ना करो सिर्फ अपने पैरों पर खाड़े हो कर दिखा दो फिर गिरेबान तो क्या चाहे तुम मुझे जूते से मार ले रवी इस वक्त तुम यहां तुम जा कहा रहो रवी पता नहीं कवा अधूर में कुछ बात हुगे क्या पर मैं डर के भागा नहीं रहा हूँ माबाप पर कब तक बूझ बन कर रहाऊंगा है इसलिए चा रहा हो मैं कुछ करक्य दिखांगा है अपने पैरों पर खाड़े चल्ला नहीं रहा हूँ शर्माजी के बेटे रवी को जानती हो ना हमारा बेटा ना चला जाए घर में दिखाई नहीं ते रहा हो कहीं ऐसा तो नहीं वह भी बस इतना ही ना आप मेरी साथ आई यह जाए अथो का जो स्वाद है वो मशीनों में कहां क्यों साही का ना मिश्रा साही बोला बया माजी रोटी के लिए शायद आटा कंपर जाए थोड़ा और मिला दो पापड बनाते वक्त धीरा थोड़ा ज्यादा डालो ताकि स्वाद में चार चान लग जाए यह बादू यह सब क्या है रहे आज से मैं खाने की साइंस में पी एच्डी कर रहा हूं सस् स्वादिष्ट और सेहत मन मामला बना रहा हूं अच्छे खासे पढ़े लिखे हो ऐसे काम तुम्हें शुभा नहीं देते पाठक साहब से बात करके मैं तुम्हार लिग अच्छी नौकरे के इंसाब कर दूँगा क्यों इसी काम के साहरे आपने मुझे पाला पोसा इसी काम क्यों नहीं अपना सकता इसके सामने मुझे मिनिस्टर की कुर्सी भी नहीं जी या यह तो अधिवार सच सच बताओ यह मेरी वाला देना मतलब आप मुझे पर शक्कर हो तुम्ही अजीव हो बजाग को सीरिसली ले दी हो अजली , हाई विशाल थेंक्यू , थाय थेंक्यू, हंच्यू, थायू थायू मच्यू तो , हुआ क्या मुझे बन बताय तुमने मरी गविताए मेगजिन भीजदी न entities किसी मैगजिन के पोईटरी कॉंपटिशन में मुझे फर्स प्राइज मिला अंजली पहली बार किसी मैगजिन में मेरा नाम छपा है कितनी खुशोरी मैं बता नहीं सकता यह चेक दिख रही हूं 25,000 रुपैय का है मेरे जिंदगी की पहली कभाई यखीन नहीं हो रहा है मुझ की त ही मैज़िन में पढ़कर आप जिसकी कटिए की तारीफ करें पहुधं यहाई भाइब बहुत बढ़िया लिखाये तुमने मैंने कहा था ना वही है है मेरी ऐगली फिल्म में तुम्हारा काना एकदम फिट से इनी पहिषना से भी मेरे यह अगली आज तक मैं फालतू की तुक्वंदी करता रहा है पहली बार मेरे कविता के इतनी सराना हुई है यह सब तुम्हारी वज़े से इन पैसों पर तुम्हारा ही अधिकार है इसलिए यह मैं तुम्हें देना चाहता हूँ मना मत करना देखा तुम फिससे गल्दी कर रहे हैं तुम्हारी पहली कमाई पर हग मेरा नहीं है भाया मैगजिन में तुम्हारी कविता पड़ी बहाद अच्छी है कवराथ मेरी बहन बहुत अच्छी लड़की है दरसल घलती मुझसे ही हुई है जाने अन जाने मैं बहुत बड़ी घलती कर बैठा आपका दिल बहुत बड़ा है प्लीज मुझे माफ कर दीजे इस शादी के लिए हां कर दीजे अरे उठो उठो उस दिन जो भी हुआ उन सभी बातो पर मिट्टी डालो बेठा हम तो वो सब भूल भी चुके पंडी जी से कहकर मुरत निकलवाता हूं तयारी क्याद हुआ प्रॉप अगया चलो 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 फटापट ना पर लग जाओ तीरे से ले जाना गिराना बत कहीं दोस्त की बैन की शादी है कुछ को मी ने रहनी चीए चलो फटापट हां हाई भानू खाने का ओडर तुम्हें दिलाए क्या है अब नहीं तो है फूरे चेह में पॉप्लिसिटी कर दिया है जाहे शादी हो सगाई हो मरं दिन हो जनम दिन हो या कोई भी अवसर हो ये ना चीज हमिशा आजिर है अब ये खाना चीज ने बनाया है मन करता है उसका हाँ चुमलू और क्या वाँ वाँ बढ़िया बहुत अच्छा बनाया है तुम्हें कि अच्छा बढ़िया था अगर कोई मनुरजन प्रोग्राम रख लेते तो इस वे चार्चान लग जाते हैं तो कुछ गाना बढ़ाना हो तो मला आ जाता है अब दूला दूलन को और दूला दूलन हमारा चेरा आकर सब तक देखेंगे कि शादी में आए सभी नहमानों का दिल से शुक्रिया आप सब के मनुरंजन के लिए हमने यह एक छोटा सा कारेक्रम आयो उजित दिया है मैं स्टीज पर बुलाना चाहूंगी अपनी मिमिक्री से सब का दिल नुभाने वाले एक उबर दिकालाकार मिस्टर विश्णू को मुझे उन्मीट है कि आप उन्हें जरूर पसंद करेंगे मिस्टर विश्णू आईये सभी आपकी रहा देख रहे हैं आईये ना अब जाना अंजली तुझे भला रही है जल्दी चाहा चाहा ना कोन ना या उच्छे तो पहले ही टेंशन हो रही है याद अब तेरी अकल क्या गास चरने गई है तेरी मिमिक्री गली के नुकर से उट सेटा स्कुरिया है जा आपना टैलंग का जारा है आपना तैलंग का जारा है याज गारा है तो अब बोल ना शुरू करो ना कैसे है शुरू करना सोचो बहुत बोलो हम्म ठीक इसी तरह एक बच्चा रो रहा था तभी सास ने बहु से कहा अरे ओ बहूरानी, मुह ना रो रहा है, काम छोरके उसे जुला तो जुला दे कभी उसकी बहुने का? अभी जुलाईकियो, सासुमा, मेरा राजा बीचा, मेरा शोना बीचा त्या हुआ, बहु रहाँ, बहुरा नी, बच्या है, रोना ड़न दहीं दिया, भी तक अब सुनिए एक बहुती मेहनती और इमानदार पिता अपने बेकार और नालाइक बेटे पे किस तरह गालियों की बॉचहार करता है ये देखिए और पिता का किरदार हमारे ही मैन धरम जी निभा रहा है कुट्ते के बच्चे बड़ाहे बत्तमिज बेकार नालाइक बेटा है तू सारे दिन मुफ्त की रूटिया तोड़ता है अगर तू भाज नहीं आया तू मतरह कूपी जाओंगा बेटे की चिंदा करने वाला वो बाप और कोई नहीं मेरे ही पिता है मेरे पिताजी मुझे कैसे डाड़ते हैं यह सुए अजे इतना घूर का है रहा है अजे इतना बड़ा बड़ा कट हलका जैसा मुझ खलता मात देखो क्यों शंकर भाईया अपने बेटे पर क्यों चुला रहे हो अरे हम उकरा से नहीं अपना कुकूर से बात कर रहा हूँ अले एका जनम कुकूर का है लेकिन आत्मी सपनी आई बात भेजा में घूशा की नहीं यहां तो बाप का होटल समझ के मुफ्ट में खाने वाले लगभा होता हैं किस की बात कर रहे हो और कोण अरे हमरी जोरू का प्रेंड्स इनके टैलेंट को देखने के बाद अगले महिने होने वाले स्टार म्यूजिक शो में मिस्टर विष्णू को मैं स्टैंड़ अप कमीडियन के तार पर भुलाना चाहता हूँ इतना ही नहीं मुझे यकीन है यह बहुत बिजी होने वाले है इसलिए मैंने अभी स कर देता हूँ और आप सब के सामने यह चेक इन है सौंटार्स तुम्हार लिए बेटा लेलो अरे आप इतनी सारी चीज़े क्यों लेया है अरे रखला बेटी हम लड़का लोगा जनम जरूर दिया है लेकिन उसका जिन्गी तो तुम ही बनाई हो उनको सही रास्ता दिखाकर कुट्टा से आदमी तुम ही बनाई हो बेटी सच कहूं तो म उनके हुनर नहीं सवारा है माना हमारे बेटों में हुनर है लेकिन उस हुनर को तराशने वाली तो तुम ही होना बेटी हम उन्हें आज तक पहचान नहीं पाए ये सब तुम्हारी वज़े से हुआ हमने तुम्हें बहुत बहला बुरा कहा बेटी पर जो हुआ उसे भूल हम अपनी गलती की माफी मांगने आए हैं ये चीज़े ले लो बीटी इस वक्त हमें बस एक ही बात खाये जा रही है हम सभी के बेटों की तो जिन्दगी समर गई लेकिन रवी उसकी फिक्र बिल्कुल मत कीजिए वो जहां भी होगा अपनी मन्जिल जरूर पाकर रहेगा कि अधिकर जाने वाले कारी आपकर चाहर पर चाहर पर चाहर ना जाके पानी की बटल लेकाना च्रीक है कि अपनी उसे निवेदर है कि वह अपना सावा चाहर लेका थेंग गॉड़ तो तुमने उन्हें बता दिया कुछ नहीं बता है मैंने कहां लोटकर वापस आउगा तो सब कुछ पता दिना अब मेरे आने से पहले तुम अपने मॉम रेट से बात कर लो कि क्या बगल के अपार्टमेंट में टीसी है टिकेट तो तेरे पास ही ना शायर जाकर पता करके बर्थ कनफर्म हुई की नहीं मैं वो जाना यार ठीक है मैं बस अभी आट इडियोट असल में मैं तुमसे के लिए में बात करना चाहता हूँ हमारे बारे में इसे पता नहीं है ना पादो पादो में कई ने पता तो नहीं चाहिए इसका सवाल ही नहीं उठता मुंबई से वापस आते सीधे शादी का काड़ चपाऊंगा नो इंगेजमेंट स्ट्रीट मेरेज अबे लिस्ट में अपना नाम तो कंफर्म्ड है लेकिन उसमें तो उस गधे का भी नाम है किसकी बात कर रहे हो एक्सक्यूज मी हटो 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 दूर हटो एई सुनो यह सामान ले जाओ बर्ट नमबर 28 पर जाकर रख दो जाओ समल के यह कहां से बानू तुम कहां जा रहे हो क्यों सिर्फ यह लोगी मुंबई जा सकते हैं क्यों एक बार कह नहीं सकते थे मेरे साथ चल इडियेट्स अब कोई अच्छे काम के लिए तो साथ में काली बिल्ली को कौन ले जाता है सौरी ऐसे ही फाल तो समझ रखा है क्या साले के लिए केटरिंग के टेंडर बराधा मैंने अप्रू हो गया इसलिए जा रहा हूं मैं कितनी अच्छी बात है कि तुम तीनों अपने अपने काम से मुंबई जा रहे हो इस बात की मुझे बहुत खुशी है अल्दु बैस तेंक्यू अरे ट्रेन निकलने वाली है जाओ अं अजली बाई पहाच का फोन करना होगा है अजली यू दोंट वरी वह कहीं पर चाड़ गया होगा भाई अजली ऑफ शुशा यू अजली निकलर करें हो क्यूशा वागा इसलिंग एकुशा जा था है और यह चलो निकले कृं घूशा निकलना जूशा जहां जुशा शफी चल्दी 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 cancersभाटी चल्दी Sig चल्दीने चल्दीक। कि अर्दी चल्दीन रंपी चल्दीन! कर दो कर दो कर दो आपने रेलवेय की प्रॉपरटी नहीं, लोगों की जान भी पचानी, थैंक यू मेरी माच, जग में खायल हो जाने के बावजूद, आपने इतनी दिलेरी और जांबाजी दिखाई, रियली यूर ग्रीट, बेटा, बगवान आपको लंबी उमर दे, वो सदा आप और आप ज प्रॉपरणी अपने रवी का इंटरवी यार, नमस्ते रवी जी, आप ये बताएए बाइए बाइक प्रादिं का इंट्रिस्त अपको कपसे है, दरसल मेरे फादर मेकानिक है, बाइक तो हमारे गरेज पर पड़ी नहीं तो बाइक चलाने सीखना तो मेरे लिए काफी आसा जी बिलकुल, इससे, अपने पिता से, नहीं, अजली से, ठेक है रहा हूँ, मेरे जिंदकी को एक नई दिशा देने वली और कोई नहीं, अजली ही है, अजली स्टार टीवी, आपका चैनल जिसका इंटर्वी ले रहा है, विस्टर रवी, अजली, आप तसक्तु का आड्रेस कह है, अरे भाई, आप लोग फिपक क्या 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 करे, वहां मंड़त में अंजली दिदी की शादी हो रही है, शादी? अजली, आपका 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 आप कि जरा संथिया अ किमख्जर करो तो मेरे और दोस्तों के साथ खहला है कि सब के सामने वे न害ाप करूँगा नो जो बोलो अंजली अपने बाप की कसम हखा कर बता तूमने जपपा कर उसेज़ सफ़से श् forms मेंद जबांऄ जबाब दो हां कहा यू कहा तुमने भुमाने के लिए चार और शादिक लिए कोई और गगल में नच श्याई हमे और तुम मंडब में बैठा कोई और, पांच-पांच मरदों का हाथ एक साथ थामने वाली अपने अपको द्रॉपदी समझते हैं तू? जवाब दो, हमसे प्यार का नाटक क्यों क्या, हमारे सब खिलबाड क्यों क्या, तुम्हारे प्यार में हम पागल हो गये थे, हमें मजडू मना कर रखा थाम ना, अब बोलती क्यों नहीं, बोलो ना गुड मॉनिंग सर, मेरा नाम राघव है, और ये मेरा बायो डेटा मत दिखाओ, मत दिखाओ, कोई जरूरत नहीं है इसकी, देखो, तुम जैसे बेकार नौजवानों की कहानी सुन-सुन के मेरे सर में दर्ध हो गया है, इस शहर की एक बात बताता हूं तुम्हें, यहाँ पर तक्रीबन हर दिन, पांच हजार लोग ग्रेजूट होकर निकलत सर, आपका अपना खुद का घर है, पिछले साली करोर बाग में खरीदा है, तुम क्यों पूछ रहे हो? अगर मैं लोन लेता हूं तो कोई गैरंटित होना चाहिए तुम्हें लोन दिलवाने के लिए मैं गैरंटी क्यों दूँगा भला? आइडिया भी तो आप ही ने दिया ना सर, चलिए ठीक है, आप जॉब से रिजाइन करगे मेरे बिजनेस पार्टनर बन जाईए, हम दोनों ही पांच साल में करोर पती बन जाएंगे मजाग कर रहे हो? मजाग तो आप जैसे लो करते हैं, जिन्हें नौकरी चाहिए आप उन्हें बे विजूल की सला देते रहते हैं, यहां बैट करके आपको पांच अबाने और बख्वास करने की सालिरी मिलती है, तुनो मिस्टर, हद से आगे माद बढ़ो तो, हाँ, हद से यह उंगली दिखा रहे हो तो, अभी तो बस उंगली दिखा रहे हो, सरा चूकर देखो, हाँ तोड कर रख दूगा, और रख लो ऐसे दो चांग लोगों को काम थे, इस देश की अर्थी तुम जैसे लोगी तो निकाल रहे हो, हाँ, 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 अपनी नौकरी से इस्तीफा देना चाता हुगा, क्यों क्या हो मा बापा, मैं ट्रेन ड्राइवर हूँ या खोनी समझ में नहीं आ रहा, दो नौजवान प्रेमी थे, शायद अपने प्यार में असफल हो गए, और मेरी ही ट्रेन के चोटे बच्चे थे, मासूम थे वो, तुकडे तुकडे हो गए, जिर कहीं, धाड कहीं, वो नजारा तुम्हें देखे नी पाया, ची, जब जीने की हिम्मत नहीं है, तो मरने की हिम्मत कहा से आ जाती है, उनका क्या है, बस एक सिक्र लगा और आखे बंद हो गई, उनके ख जोट मत बोलो तुम, इस वक्त कहा होगा, जानता हूं मैं, अपने फालतू दोस्तों के साथ, उस पूल पर बैठकर फू-फू दम मार रहा होगा, और फालतू की बगवां से कर रहा होगा, अबे, इंटर्वी के लिए गया था ना, क्या हुआ, और क्या होगा, वही रोज क कहानी, मतलब आज भी किसी के बजा क्या है, क्या है, कभी-कभी तो लगता है, पढ़ायी लिए, उनकी ड्यूट तो खत्मों गई, घर भी पहुंच गया होगा, मतलब आज भी तु पीछे के रास्ते से गुते हैं, और नहीं तो क्या है, लो, आ गए साहबजादे, खुद क ये घर में चोरों की तरह घुस रहे हैं, बर पेट दारू पी कराये होंगे, खाना खिलाओ, नहीं तो रात बर पेट दुखेगा उनका, गुर्ड मानिंग, आ गए तुम, पता भी है, इस वक्त कितने बजगे हैं, तीन ही तो बज़े हैं, तुम लोग इतनी देर तक मतलब बाहर से, मतलब बाहर से, वही तो, कहां से, कहां ना बाहर से, कहां जा रहे हो, वह भी सुभा इतनी जल्दी-जल्दी, पहले नाश्ता कर लो फिर जब, जल्दी-जल्दी, जल्दी दे नाश्ता, ज्यादा दे रुका तो बंफटने लग जाएं, अरे वाह, ऐसी मिठास तो सक्मा के खाने महीं हो सकती है, जरा पापा तो दो दो, जरा पापा तो मतलब? पापा मतलब समझी नहीं, कुछ दीखा, चटनी ले आओ, तु फिर मैं कोन हूँ? तुम तो पानी की तरफ, पापा गा घुसा ठंडा कर देती हो, अगर तुम ना हो और मान आओ तो मैं तो गया, बड़ा प्यारा रहे तुम्हें अपनी बहन पर, कल जब पापा और मेरी बंती नहीं है, हमेशा हम दोनों लड़ते रहते हैं, हम दोनों की जंग देखकर कहें, इसका दूला भागना जाए, वो बॉर्डर सेक्यूरिटी ओफिसर है, नजाने ऐसी कितने जंग देखे होंगी, वो तो अलग जंग है बैना, वो देश की लड़ाई है और ये घर की, तुम ते ऐसी बाते कर रहे हैं, चैसे कल शादी में भी नहीं रहोगे, अरे ऐसा क्यों कहे रहे है, तेरी शादी में मंडब सजाने से तुझे विदा करने तक साय काम करूँगा, मैं, पक्का है, एक मिनट, नहां जा रहे हैं, बाहर जा रहा हूँ, बाहर मत आठार तोड़ने के लिए निकलता है, या फिर कोई भी कान करकर पैसे कमाने के लिए निकलता अपने घर से बाहर, तुम घृत ऑफ इवार बे बैठोंगे, अपने आवारा दोस्तों के अधु के उपढ़ सूँ करोगे, अरे ये करने जारे जारे हैं, बता कर तो सब्बेकार है मेरे दोस्त है मेरे लिए सब कुछ नुका वही समझते और मेरे आजु भी पोचते हैं उनके साथ वक्षू नकी साथ है मुझे बनकी शांती था निवास बंकार तुम्हारी उम्रे में काम करते करते अपनी बहें के शादि कर वाई अपने बीवी बच्चों हाजार लोग हाथ फेलागा खड़ें अगर इजद से नौकरी मांगने जाओ लोग कुपों की तरह भगा देते हैं मेहनद करने वालों को नौकरे कहीं भी मिल जाती है लेकिन मेहनद करने का जिगर होना चाहिए समझे एक हमते में तेरी वहल की शादी है शादी के कितने काम होते हैं पता है तुझ पता है अपने इसके बारे में शादी कभ है कहां है लड़के वालों से मुझे मिलवा है किस हैसियत से मिलवाओं मैं तुझे कि मेरा मेटा गवर्नर है कि मेरा मेटा कलेक्टर है क्या मोलू मैं मैं गवर्णनेर का लेक्टर होता था भी आप मुझे मिलवादें, अपने बेटी की हैसियत से नहीं करा सकतें, इस दिन से तो काम करना शोरू करेगा, उसी दिन से मैं तुझे अपना बेटा मानूगा, मुझे पैदा करने से अच्छा आप एक नौकरी पैदा कर देतें, आप मु क्या भया, ऐसे क्या देख रहे हैं? बिल्कुल मा की तरह लग रहे है, अच्छली, हाथ है? क्या इसके लिए तुमने कर्ज लिया, भया? यह अखरी कर्ज है मेरी बेहन, अरे तुम क्या हो, पहले कपड़े बदल लो, बाप पूजा शुरू होने वाली है, ठीक है, अभी बदल लेता, अरे तुम टेंशन मतलो, लेट भी होए तो चलेगा, तब तक महीं लोग किसान पत्ते खेल लिए तौँ, क्या कहते है वाए तौँ, अजिली, अजिली, पुझे लेगा, तेरा परी मिलिट्री उप्पेटर है तो बढ़ा है, कड़तोंगा, लेकिन यह तो पहादी स्मूध है, सुनजर, या आओ, क्या हो आजी, रगु से कहना कि ये चेन दूले के कली में पहना, कलको लड़के वाले ये न कहें कि रणकी के भाई ने कुछ नहीं दे, तो ये चेन आपी जाके दे दी चेना उसे, हाँ, मैं दूगा तो उससे बेज़ ज़ती महसूस होगी, जा तुम द अपने अपने नोट ने कलो, भाई, ये बालो की तो अलागी शान होती है, देखो, आराम से बैठे पत्ते खेल रहे है, अरे सुनो भाई, दादी का मुरत सुवेद तीन बजे का है, तब तक दोर नी बनाए, तो तुम भी आजाओ, बोचा रात खेल लो, आब ही जाओ, उन गाजी मेरी होगी, शो, हाहा, हाह, हाह kinda, क्या बाद है, बहुत की तो खाली होगी है, अब क्या लगाएगे ता उलागी है, फोॉकेट काली है, क्या गली है तो पिने में चेन, आतों में कित्री अंगूरी रही कैस्थ, वान्ना कपड़े निकाल कर खेलने में शरम आइगी पहला हुल ड JEầ! आरे याँसे परी चलेगा यार। सी चाल चलो ग्या करने हो तूर-पाँ माझे पाँ अगर चलो च अब चलो कपड़े पह狄 पहले TWO वोत उतार जकते हो, तो चलो चलो कपड़ी उतार दो, क्या पक्लास कर रहा है? यह कुछ जान ही होता है, ब्रदर, हाथ अठाओ गिरे बाद से, नहीं अठाओ मतों क्या करिगा बेश? तेजास अठाओ यहां एक वोड़ें के भाई के दोस की वजा में फीट रहा है, यार क्या बात है? वो दोने के दोस्त हमारे दोस्तों को मार रहे है, यार गोपाल, गोपाल, तुम्हारी कोई गलती नहीं है यार, शुरूबात तुन्हों नहीं की कसम से कह रहा हूँ दगो, अपने होने वाले जीजारों के दोस्तों के साथ इस तरह का सुनुक कर रहा तुम्हों जब तक तुम मेरी बहन के मांगने संदूर नहीं भर्दे थे तुम उसके पती नहीं कह लाओ गया और नहीं मैं तुम्हें जीजा मानूगा और इस होने वाले रिष्टे के लिए मैं अपने जीजा मानूगा जीजा मानूगा झाल झाल चांदनी तुम मुझे रगु से मिलना है चलो सुन रगु चांदनी मिलने आई है तुस्से मेरी घरवालों ने मेरी शादी तेकर दी है इसलिए में घर छोड़के चली आई यह तो तुमने घलत है अगर वहां रहती तो सबर्दस्ती मेरी शादी करा देते चांदनी मेरी पहन की शादी मेरी वज्जह से रुकाई मुझे चुपाने के लिए पिछले एक हफते से अपने सकतनी चांदनी कर लेते हैं का बेवखुफी की बाते कर रही है हर समस्या कर समध्भान शादी नहीं है ऐसे है तो चलो वह रहा सामने मंदर चल कि कर लेते हैं दोनौशा desarroll है दोग आए देंगे खाना खाएंगे और चले जाएंगे लेकिन उसके बात क्या हमारा क्या होगा है कैसे जाए है ओसे दो में मॉर्न जाए मुझे दो मुझे मिलनी तो थिर रहा हूं को ही समझता मुझे को cr Chloe कर दर्ता जाता हूं तो थे ही स्क्रादी करना चाहता हूं वह भी मुझे नहीं समझ्च स अख दो थी Regal पताओ कि मैं क्या करूं देखो उसके जन दिन के लिए ही ने दस दिन पहले ही कपड़े लिए थे और बाप हूं उसका और उसने क्या किया जब भी बाहर जाता हूं तो हर आदमी यही कहता है क्या आपके बेटी की शादी तूड़ गई है आपके उस नाला एक बेटे की वेड़े से तूटी है ना और ये सुनकर शरम से मेरा सिर जुख जाता है एक बात और सुनलो तो मेरी मर्जी के बिरा अगर वो यहां आया तो अच्छा नहीं होगा कि अच्छा आपके यह वो नमस्ते अंकल मेरा नाम चांतनी है मैं और रगुपाट साथ से उसरी को चाते हैं शादी करना चाते हैं रुख जाओ बेटी रुख जाओ मुझे जरा सास ले लेने दो कहीं असान हो कि मेरी सास रुख जाए और मैं मर जाओ एक बिनिट तुझा पता यह कौन है मेरी बीटी है इसकी बहन दस दिन पहले यह शादी करके जाने वाली थी पर इसके शादी टूट गई इस नालाइक की वजह से यह बता तुमने इस पांच सालों से प्यार करती हो ना तुम इससे और इन पांच सालों में तुम क्या करते हो मेरे साथ जिंदगी कैसे बिताओगा पूछा कभी तुमने इससे और सुन्ना चाहती, इसलिए जो पैंट पहनिए नwurf मेरे पैसों से और शर्ट ग्ज्च कैरा बन्यान भी मेरी कमाई के इस के पैरों के चपल भी मेरी कमाई के उलए मेरेभी पैसो से ऐए Are I पूरी कर नीहोंगी तुम्हारे सवान काजल तिक के बिंदी हर चीज मुझे देनीहोगी और इतने उन्हारे सोने के लिए बिस्तर अभादर दक्या सब मुझे देना है कि अ मतर प्लीज प्लीज रखू अब मुझे मत रोगो तुम्हारे पिताजी ने मेरी आखे खोल तुमसे कहा थाना तुम अपनी नौकरी ढूंड़ो और मैं अपनी जिन्दगी ढूंड़ती हूँ चांदनी पापा मिल गया ना आपको सुकुन है मेरे जनम दन का अच्छा तोफ़ा दियाया आपने मेरे प्यार के भरो से जो लड़की अपना सब कुछ छोड़के आई उस लड़की को आपने बेईज़त करके निकाल दिया ठीक आपने यह पैंट आफी की यह शर्ड भी आपी ने दिये और यह घड़ी भी आपकी और यह चपल सब कुछ आपी का दिया हुआ है मेरे यह शरीर और यह जान आपी की तो देन है पापा और मेरे अंधर जो खून दोड़ रहे वो भी तो आप ही का है पापा आप ही की वज़े से मेरा ये वजूद है कहने को मेरा कुछ नहीं है कहते हैं कि पाँच साल तक बाप बेटे के लिए एक पिता की तरह होता है और अगले 15 साल वो उसके लिए मार्क दर्शक बन जाता है और उसके बाद वो हमेशा उसका दोस्त ही कहलाता है लेकिन आप आप तो मेरे लिए कुछ भी नहीं बन पाए पापा और आज एक जटके में इस 25 साल के नौजवान के आत्म विश्वास को आपने एक लड़की के सामने चकना शूर कर दिया अच्छा तोफा दिया आपने इस जनम दिन पर मुझे पापा जिसे मैं मरते दम तक नहीं बुला पाऊंगा आज मेरे जनम दिन पर ही आपने मुझे म खख़ती ओम पाई नौश्वादी, भाईimes, से गफ वादारा आपने आपने मरते हैं बादे हैं, आपना हैं, इस टामने लड़ा स्वास bucksर और मैं इसकर दित्म के लोग्ग्हां मैं लिए भ्भारी चाहता हैं, तो वीसे पाइसे जोगे ऑी चुतना बपस्ब़िया मैं च offer करते हैं आएओ करुड़िगो Stop! कर हार रंचा दलए हग नव का स्वा वा करेंगा हुई गा काullen एंप स्वा प्टॉए अठी हुई कि पूझ म हुई लाए आज़ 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 तो ही आप लोग भी मेरे भाई की तरह कोई कलती रहकर बैठो इसलिए मैं बहुत घबरा गई थी अब सब में कोई ने कोई खूबी है अपने पैरों पर खड़े होने की थाकत है तुम्हें कुछ अच्छा कर दिखाने का जोश और होसला है तुम लोगों में जो बस लड़कियों को छेड़ने में साहान नहीं होना चाहिए तो मैं अपने जीवन को सवार ना होगा यही सोचकर मैंने तुम लोगों से प्यार करने का जोटा नाटे किया कहीं होश कोकर तुम लोग खुद कुशीनक कर लो इसलिए मैंने तुम से जूट बोला था और मेरी इस जूट की वज़े से ही आज तुम लोगों की जिदगिया सवर गई है तो क्या मैंने गहत किया बताओ ना चुप क्यों खड़े हो अगर किसी के बेटी ये कहे कि मैं चा जानता हूं और समझता हूं अच्छी तरह मैंने चाहता कि वो दर्दापके घरवाले भी सहें कि इसी लड़की के लिए जान देने से पहले जिस माबापने तुम्हें जन दिया पाला पोसा अच्छी शिक्षा दी तुम्हें अपने पैरों पे खाला किया पहले उनके बारे में तो सोचलो ज़रा अभी लाइफ एंजॉय करने में बहुत मज़ाएगा लेकिन जब तुम करता हम न तोड़े होश खो करका है आत्मा त्यानक करवाइथ हो कि नहीं को यह ऐसा कदम न उठाओ के जिससे तुम्हें तकलीफ हो तुम्हारे घर वाले जिंदगी भारो है यूद्ध नौजवान हो कुछ कर दिखाओ इस देश को आगे बढ़ाने का जोश है तुम्हें जाया नहीं होनी चाहिए वरो बिजेंदर सिंग बिराड कोहली सचे तेंदोल कर इन जैसो के रक्षे कदम पर चलो जिंदगी अनमोल है मेरी मानो जाया मत करो इसे कुछ कर के दिखाओ कुछ पर के दिखाओ यार हृृृृृ। थालो जाया जात्रैंश जाधो भक्षे का दिखाओ करेंचे बिंदर सृबू टा नहीं हो अँ यारा वख करकी ए आत्रैंश कर अदे हम तर हाधोई गैध behind me जाध़ झालो जोगनी हो इ setव औरृ। कर दो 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 करे का así